से हैं मैं आपका बहुत स्वागत है दोस्तों ये देखिए BPSC TRE 3 का जो एक्जाम होने वाला है और 4.0 का भी एक्जाम होने वाला है उसका जो है 125 का ये है पुछा हुआ क्वेशन और ये पुछा हुआ क्वेशन किसके लिए महतपूर्ण होगा तो 3.0 के लिए और 4.0 के लि रहेंगे और इसमें टोटल 1500 कोईशन है देसके में क्या मिलेगा 120 आपको समानने अध्यन मिलेगा इसके बाद है 30 कोईशन जो है आपको भासा से मिलेगा तो चलिए हम कोईशन का डिसकास करते हैं इसमें देखिए ये एक्जाम जो हुआ है 248 2013 का और 1st City का एक्जाम हुआ ह तो चलिए हम question की और चलते हैं, इसमें देखिए पहला question जो पुछा गया है, कारा है उन्हें 138 में किसकी अध्यक्सता में राष्टिय योजना समीति के अस्थापना की गई है, तो ये जो हो जाएगा जा बाहर ला नहरू के अध्यक्सता में हो जाएगा, इसके बाद है दू अंधोलन के प्रभाव में आकर बिहार के लोगों ने चौकिदारी कर दियने से इनकार कर दिया है, ये हो जगा सभी ने आवगया अंधोलन, इसके बाद अगला question देखिए पांच नमर कर रहा है, किस अस्थान पर बीजी तीलक ने होम रोलिंग के अस्थापना उन्हें 16 मे इसके बाद अगला question हम देख लेते हैं, चौन नमर question कर रहा है, हुंकार हिंदी सब्ताहिक पत्रिका के प्रकासन से कौन सम्वंधित है, ये कौन सा हो जाएगा, उप्योक्त में से एक से अधिक हो जाएगा, कौन-कौन ता हो जाएगा, तो राहुल सांस्कृतिय हो जागा, इसके बाद अगला question देखिए, साथ नमर question कर रहा है, किस अंग्रेज सैने अधिकारी ने जहांसी की रानी को यह कहते हुए सर्धान जली दी थी, कि यहां वह आउरत सोई हैं, जो बिदरोहियों में एक मातर मर्द थी, ठीक है, क्या कर रहा है, किस अंग्रेज सैने अधिका इसके बाद अगला question देखिए, उन्हें सवाथारा के किस महिने में चमपारन किर्सी कानून चमपारन एग्रियनियन एक एक ये नील बगान के स्वामी के वृद पारित हुआ है, ये कब हो जाएगा, ये देखिए, इसको देखिए, इसको देख लेते हैं, इसका जो हो जाएगा उप्युक्त में से कोई नहीं, इसका एंसर ई लिया गया है, इसको पाद एकला question देखिए, इसमें कर रहा है, निमलिखित कथनों में से कौन सा सही है, तो चलिए हम सही कथन चून लेते हैं, पाहला कर रहा व्यक्तिकत सत्यागरा में, ब्रहमदार इसके बाद अगला कोईचन देखे बिहार के किस जंजाती ने कांगरेस के गया अधी बेशन में भाग लिया था यह कौन सा जंजाती हो जाएगा यह उराव जंजाती हो जाएगा इसके बाद इन्लियन ये जो है एक स्याधी गलत दिया है इसके बाथ एगला प्वेचन देखिए कर रहा है निमलीखित में कौनसा कथन सत्य है सही है तो इसमें हम देख लेतें कौनसा कथन सही हो जाएगा समाजिक तथा साइक्षनीक रूप से पिछरे वर्गों के आरक्षन है तू भारत सरकार ने 13 अगस्त 1990 के आदेश की वायद हता निमलिकित में किस वर्स निर्मित हुई थी तो ये जो कब हो जाएगा उनिस्सो बिरानविर में हो जाएगा इसक बाद एकला क्वेचन हम देख लेंगे एंगस मेडी सन की पुस्तक दी वर्ल्ड एकोनोमिक हिस्टोर्णिकल एस्टैटिक्स के अनुसार प्राचिन काल में भारत का विश्व जी डिपी यानि पीपी में कितने परतिसद अंसदान था तो ये कितना परतिसद हो जाएगा 32 इसके बाद एकला क्वेचन देखिए कर रहा है 17 नमर में है मिलान करने वाला तो चलिए हम इसको मिलान कर लेते हैं 17 में कर रहा है इसके बाद है समान परिश्रमिक अधिनियम का पारित हुआ है तो ये हो जाएगा इसके बाद एकला क्वेचन देखिए कर रहा है 18 नमर कर रहा है निमलेखित में कौन सा बुन्यादी मुल्य सभी नेताओं द्वारा भारत के समीधान पर विचार विमर से तो शमीधान निर्मातरी सभा के मिलने से बहुत पहले है स्विकार कर लिया था ये हो जाएगा उप मुक्त की से आसरित करता है तो ये क्या हो जाएगा उप्यूत में से एक स्याधी किसका एंसर ओफिसियल दिया गया है इसके बाद एकला क्वेचन देखिए ये मिलान करने वाला है कर रहा है निमलेखित सूची को सूचियों के दिये गए कूट से सही उतर चुनिए तो हम द चलिए इसको हमिलान कर गड़ी भी हटाओ का जो है नारा दिया है कौन इंदरा गांधी दिया है लोकतंत्र बचाओ का नारा किसने दिया है जो जनता दलने दिया है और जोतने वाले को भूमी यानि जोतने वाले को भूमी जो है बामर्चा का है और ये है तेलगूओं के श किस ने कहा अपनी राष्ट्य पहचान की उप्यक्षा भारत की समस्याओं का मुलभूत कारण है ये किस ने कहा था तो दिन दियाल उपाध्या ने कहा है और अगला कोचन चलते हैं 25 नमर का रहा है निमलिखित में से असायोग आंदोलन में भाग लेने वाले खेती हरो की असायोग निमलिखित में से बिटी सासन के दौरान भारत वर्स के अंतरगत निर्वनी करन का मुख्य कारण क्या था ये क्या हो जाएगा विस्तारित खेती की मांग को पूरा करने के लिए भूमी को उन्नत करना इसका अंसर दू लिया गया है इसका अगला कोचन देकिए भ अगला कोचन देखिए निमलिखित में कौन सा पारी तंत्र का संघटक है तो ये कौन सा हो जाएगा उप्यूक्त में से एक से अधीक हो जाएगा इसके बाद हैगला कोचन देखिए निमलिखित में से कौन जंगल में आहर सिंखला का परतिनी धित्व करता है ये कौन सा हो प्रयाबरन में प्लास्टिक खाली अस्थान के किलिया द्वारा बिघटित नहीं होगा, ये कौन सा हो जाएगा, उप्यूक्त में से एक स्याधिक हो जाएगा, इसका एंसर, इसके बाद एगला कोचन देखिए, उर्जा के सुरोध जो कार्बन उत्तरजन में बिर्धी नहीं करता है, में सामिल है, तो ये कौन सा हो जाएगा, सामिल, उप्यूक्त में से एक स्याधिक इउया ऑनसर, लिया गए है, इसके बाद एगला कोचन देखिए, हरे पौधे सुरोज के प्रकास के उर्जा को खाली अस्थान गरहन करते है, उस stato करते है, ये कौन सा हो जाएगा, एक परतिसर और ये कोईचन जो है NCRT बुक से लिया गया है इसके बार अगला कोईचन देखिए किसके नेतूत में चिपको आंदोलन को मजबूती मिली है तो ये किसके नेतूत में हो जाएगा सुंदर लाल बहुगुना के नेतूत में हो जाएगा इसके बार अगला कोईचन निम लिखित में कौन सा जीब क्लोरो फिल की उपस्थिती में सुर्ज के प्रकास का अपयोग् कर अकार्बनिक पदार्थों को इयोगईक में परिवर्थत करता है तो ये कौन सा हो जएा उपयोग्त में से एक से अधिक हो जाएगा, क्या सब हो जाया, को जिवानू हो जाए तो उसको जो हम किस रूप में जानेंगे यह है जैविक आवर्धन के रूप में जानते हैं इसके बाद अगला कोचन जेखिए जनसंख्या की वहां छंताकिस के द्वार निर्धारित की जाती है यह जो हो जाएगा सीमित संसाधन के द्वार निर्धारित की जाती है इसके बा अगला प्रुपर के ending करेंगे करते एक आप नो इसको है एक बढ़र कर दो स्य थनकली में स सबस्क्राइब विरित की तिरज़ा के बड़ावर भुजाओं वाले वर का च्छेतरफल होगा, तो क्या होगा, इसको लिख लिएगे, एक बड़ावर फिर से सुन दीजे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, लिखेंगे, एक बड़ावर च्छेतरफल दिया हुआ है, चालिस पाई एस्ट्रॉयर तून लेते हैं देखिए इसका अंसर हो जाएगा कुछ तक हो जाएगा इसको हम कैसे लिखेंगे देखिए यह बहुत गोजाइगा है उसी तरह dnk APC k있는 हो जका है उपी का मान होता है अंग्रico पी रूपिया में अगर से थर्माजन सो निकालेंगे वाय गारें होता है माहिटा एहां सब्सक्राइन अब्राइब स्क्राइब कित यहां करूशन को स्था लगम् fundraising देखेंगा कित명 क्वेशन करसे थ्यां थीख एक और गुन्しटि निकालेंगे थे कितना आजाएगा 341 आजाता है ठीक है इसको निकालनेंगे इसका एंसर C हो जाएगा इसके बाद है 50 नमर कोईचन देखिए 50 का रहा है एका स्मार्पोन को P रूपिया में बेचने 15% का लाव होता है और S मार्पोन को Q रूपिया में बेचने 15% की हानी होती है तब P और Q कितना हो जाएगा 110 परतिसत हो जाएगा उसी तरह Q रावर कितना होगा 100-4 परतिसत के हानी कह रहा है तो 96 हो जाएगा तो P Q का अनुपात कितना हो जाएगा तो इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा 55 अनुपात 48 हो जाएगा ठीक है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा उप् तो दीगाई सब्जेक की education दिया है कितना इसमें 9 है लेकिन स्वर की संख्या इसमें कितना है 5 है ठीक है तो 5 फैक्टोरियल को में कैसे लिखेंगे 5 गुन्ने फैक्टोरियल 4 241 प्लस सित्र है उस्तर से हम करेंगे तो इसका कितना हो जाएगा 120 आ जाएगा ठीक है तो कितना हो जाएगा टोटल Approach जीरो जीरो हो जाएगा इसका एंसर एक हो जाएगा इसके बाद है अगला कोईचन देखिए कहा रहा है निमलिखित भीनों को अब रोही करम में आरोही करम में विवस्थित किजिए तो इसके आरोही करम में विवस्थित किजिएगा तो इसका एंसर जो आ जाएगा इसके बा हम करेंगे तो कितना आ जाएगा तीस आ जाएगा इसका रगला कुछ न रखिए एक व्यक्ति अंडे को इस परकार टुक्री में रखता है कि परतियक कर्मिक दीन पर रखे जाने वाले अंडों की संख्या पहले से टुक्री में मौजुद संख्या के बढ़ावर है इस परकार संख्या बरावर्ड होती हो कितना लगभाग इसका इंसर जो हो जाएगा 2133 हो जाएगा चरिक है तो इसको हम देख लेते हैं अब आपको को देख रहा है सका में से खालिय स्थान के अस्थान पर कौन सी अंक आ जाएगा तो इसे हम केसे बनाएंगे इसका इंसर जो अजाएक वह जाएगा देखाई है याने सक बदले में इसके फिक्षन लिख theo क्यूत गया और चार मार्क पतना से कुलकता जाने के है, पतना होते हुए परियाग राज के कुलकता जाने के कितने संभव रास्ते हो जाएगा, तो इसका एंसर क्या हो जाएगा, 20 आ जाएगा, ठीक है, देखिए इसको हम बनाएंगे कैसे, तो परियाग राज से पतना जाने के कितना रा इसके बाद है अगला कोईचन देखिए, एक सथ नमर कह रहा है, समाल है मैथ मनाने का किसी कलब में सभी संदस या तो तंबोला या टम्मी में भाग लेते हैं, 320 रसी में भाग लेते हैं, 350 तंबोला में भाग लेते हैं, और 220 दोनों में भाग लेते हैं, कलब में कितना संदस ह हो जाएगा तो इसका सदस हो जाएगा 450 आप इस स्क्रीन पर देख सकते हैं इसका इसका बाद आगला कोश्चन देखिए तरह से बनाया गया है इसके बाद आगला कोश्चन देखिए के किस मान के लिए समीकरन निकाय जो है एक स्क्रीन पर देख सकते हैं बनाया हुआ है इसके बाद आगला कोश्चन देखिए तरह से बनाया हुआ है इसके बाद है पैंसर नमर कोश्चन देखिए पैंसर नमर का रहा है पंद्रह हजार चौसुपचीस का सोलब प्रतिस दवार्शिक व्याज की दर्शे नौ महिना का चक्रविधी व्याज क्या होगा जबकि व्याज जो है तिमाही देता है तो इसका अंसर कितना आ जाएगा पैंसर का उन्हें सो एका बना जाएगा आप इसको भी देख सकते हैं स्क्रीन पर बनाया हुआ है आप देखके इसको बना लेंगे इसके बाद है च्यासर नमर कोश्चन देखिए कह रहा है यदी समी करंद थिरी थिरी के एक स्कॉइर माइनस पचीस के एक स्पलस के बड़ एक समकुन तिर्भुज की भुजाएं इसके आधार से 6 cm कम है यदी अतीभुज कर्ण रूट 218 cm है तो अन्य दो भुजाएं cm में हो जाएगा तो यह कितना हो जाएगा इसका एंसर हो जाएगा उप्यूक्त में से कोई नहीं आप इसक्रीन पर इसको देख सकते हैं बनाया असर आजाएगा ठीक है इसका अन्सर कितना कितना आता है तो 27 आएगा मैनस 27 भी आता है और और जो है मैनस 14 बटा 13 भी आता है इसका एंसर दो आता है तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर बनाया हुआ है इसके बाद है अगला नमर कोईचन देखिए किसी धातू के ठोस गोला के 33 सेंटीमेटर है तो इसमें 4 मीमी व्यास का कितना लंबा तार खिचा जा सकता है तो इसका उसकी परतिसत हानी क्या हो जाएगा तो इसका एंसर आ जाएगा 16 पूर्णाक 2 गटा 3 आप इसक्रीन पर देख लिजिए बनाया हुआ है इसके बाद हैगला कोईचन देखिए 72 नमर कोईचन कह रहा है दो अंको की एक संख्या के अंको गागुनान पल 36 है यदि संख्या में से 45 घटा दिया जाए तो अंक आपस में बदल जाते हैं तो संख्या कितना हो जाएगा इसका जो एंसर आ जाता है 93 आ जाएगा आप इसकीन पर इसकीन पर इसकीन पर देख लिजे बनाया हुआ है इसके बाद देखिए अगला कोईचन देखिए फोर एक्स फोर के पावर ए 10 दिया है इसको solve करेंगे तो कितना हो जाएगा उपयूत में से एक से यादिक एंसर आ जाएगा अब me इसके बाद है देखिए 75 नमर क्वेशन कर रहा है कर रहा है XQ-3X2-X2 को एक बहुपद GX से विभाजित करने पर भागफ़ल और सेस पर कलम से X2-X1 और –2X4 आता है तो GX होगा तो इसका क्या हो जाएगा एंसर इसका जो एंसर आजाएगा X-2 इसका एंसर आजाएगा आप स्कीन पर देखिए बनाया हुआ है इसके बाद है देखिए इसके बाद है आगला क्वेशन देखिए 76 नमर क्वेशन कर रहा है एक खिलाओने एक संकु के अकार का है जो 7 cm व्यास वाले एक अर्ध गोले पर चठा हुआ है खिलाओने के कुल उचाय जो दिया है 14.5 cm है तो खिलाओने का आयतन कितना होगा अुम के नियम के सत्यापन के लिए दिहान रखने वाली बात है तो क्या धिहान रखने बाले बात है तो इसका answer 1 हो जाएगा ए मीटर को सरेनी करम में और वल्ट मीटर को जो है समानतर करम में जोड़ना चाहिए इसका answer 1 हो जाएगा इसका इसका answer 1 हो जाएगा इसके बाद अगला question देखिए 89 question कह रहा है इसके बाद 80 नमर कोईचन देखिए बार्ड को रोकने के लिए सबसे उत्म भी धी कौन सा हो जाएगा ये हो जाएगा वन रोपन हो जाएगा इसके बाद 80 नमर को रहा है खाने के डिवे पर जींग के बज़ाए टीन की परत चड़ी होती है क्योंकि तो इसका टीन का परत और डिम का निर्मान ये सभी हो जाएगा इसका इंसर एक से अधिक हो जाएगा इसके बाद 83 नमर कोईचन देखिए बिधूत बीभव को मापने के लिए इस उपकरन का उपयोग किया जाता है तो ये जो हो जाएगा उपयोग में से एक से अधिक है निए वोल्ट मीटर का भी और पोटेंशियल मीटर का भी उपयोग किया जाता है इसके बाद है चुमबकिये छेतर हैं चुमबकिये छेतर क्या हो जाएगा तो ये हो जाएगा सदीस रासी है इसका बाद अगला कोईचन देखिए एक विक्ति पर अधीक भारकिस इस्तिती में धगेल सकता है इसका बतन में बर्फ का एक टूकरा डाला जाता है तो बर्फ के पीघनले पर मीट्टी के तेल की सता क्या हो जाएगा ये क्या हो जाएगा गिरेगी इसका अंसर एक आजाएगा इसका बाद देखिए 90 नमर क्वेशन करा निमलिकेत में 30 पी एच 7 साथ जाधीक है तो देख लेते हुए चूने पर क्लोरीन गैस की किरिया से कौन सा पदार्थ बनता है ये हो जाएगा बिरंजक चूर्ण बनता है इसके बाद एगला क्वेशन देखिए 90 नमर करा है निमलिकेत में कौन सा देश हाल ही में गठीत आइटू यूटू ग्रूपिंग का सदस्य है ये कौन सा हो देश का जो अंतराष्ट्री अपराधिक नियाला आई सीसी ने किसके विरूद गरफतारी वरेंट्री जारी है तो ये हो जाएगा किसके विरूद रूसी रास्ट्पती ब्लादिन पुतीन के विरूद इसके बाद आगला क्वेशन तीरती है भारत परसान धीपिय सहयोग म करा आया निम्मिकित में से किस देश की संसदिय समीती ने हाल ही में शिफारिस की कि भारत को नाटो प्लस समु का हिस्सा बनाया जाना चाहिए तो ये यूएस से ने सिफारिस किया इसके बाद अगला कोशन अंतराष्ट्य बुकरपुर्स का दो हजाद तो दिया गया है किसे काधि गोस्टपो डिनोव को दिया है इसका अंसर सि हो जाएगा इसका अंसर सि हो जाएगा इसका बहुत में से कोई नहीं इसका बिहार का सक्षजता अतर महिला का हो जाएगा 51.5 हो जाएगा इसके बाद अगला कोईचन देखे सुभातरा देवी जिनको 2023 में पद्मस्री पूर्शकार से नवाजा गया जानी जाती है तो किसके रूप में जानी जाती है तो ये हो जाएगा पेपर मेसी कलाकार के रूप में इसके बाद अगला कोईचन भारत की संसद के नए भवन के परभारी वस्तुकार का नाम क्या हो जाएगा यह हो जाएगा पदमस्री बीमल पटेल यानि भारत की संसद के नए भवन के परभारी वस्तुकार का नाम हो जाएगा पदमस्री बीमल पटेल हो जाएगा इसके बाद कि वेस्क अबादिक के मत दाताओं का प्रभावी प्रतिसाद क्या था यह हो जाएगा दोस से पंद्रव प्रतिसाद इसका अगला कोशन देखिए 104 नमर कर रहा है किस राज ने अप्रेल 2030 में ट्रांजेंदर समुदाय को ओवी सी का दरजा दिया है तो यह हो जाएगा कौन सा मत परदिस हो जाएगा इसका बाद 150 कोसचन देखिये मुखमण विन तॉघल के सासंकाल में भारता आयफ परसितल मुच्छिम करता इबन बतुता समुदान के थे यह कहां हो जाएगा मुरखको, ख जाएगा और अगला क्वोश्चन देखिये चाहां किया गया है तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए है तो जल्दी से कर दिए क क्योंकि आपको पूरा प्रिवियस कॉइस्चन आर सेट मिल जाएगा आपके पस इसके पास पाध अगला कोईचन देखिए निर्मान है तो प्लांट किस राज में इस्थापित क किया गया है यह कहां किया गया है गुजराद में किया गया और 1008 नमर कोस्यञा ऑने sırबॉय गांधी में किवन पर पक्राइबॉ ऑईय लियार के पीछ और यह दो प्रतो का सही करम हो जाएगा तो देखिए मिलपा कहां का हो जाएगा तो मिलपा जो है रोडेसिया दे दिया है यह कहां हो जाएगा जिंबामबे यहां देखिए रोडेसिया और जिंबामबे दे दिया है तो यह गलत हो जाएगा ठीक है यह कहां का है मध्यमिर्का का हो जाएगा लदांग कहां का है तो लदांग जो है मलेसिया का यह सही है चेना कहां का हो जाएगा बंगलादेश का नही चार मिनट लगता है तो तिन जो का बार 120 हो गया 120 मिनट 120 मिनट क्या बोलेंगे 2 घंटा इसका अंसर C हो जाएगा इसके बाद 113 नमर कोचेन देखिए महासागरिय प्रपटी के मुख्य खनीज घटा कौन सा हो जाएगा तो ये जो हो जाएगा सिलिका और मैगनेसियम हो जाए भारत के खनीज देल पेट्रोलियम उत्पादक छेत्रा उसकी अवस्तितियों का सही युगम कौन सा है जिसमें सही युगम हमको चुमना है तो एक से अधीक हो जाएगा ठीक है इसके बाद 117 नमर देखिए निमलिखित में किसकी खेती जायद के मौसम में की जाती है तो ज खीड़ा हो जाएगा तर्बुज हो जाएगा और खर्बुज हो जाएगा इसका अंसर डी हो जाएगा इसके बाद एक सही है और पी तरंगे अनुपरस्त तरंगे है तो अनुपरस्त नहीं होगा अनुदैर्ध होगा तो इसका अंसर हो जाएगा एक और दो सही है तीन गलत इसका अंसर डी हो जाए उपयोक्त में से एक से अधीक इसके बाद उन्हें इस नमर देखें निमलिक्ते में कौन सा कथन उत्री अमिर्का महादीप की लेक सुपरियर के समध में सत्य हैं तो हम देख लेते हैं कराया, कनाटा और USA के मद भागौलिक सीमा बनाती है तो बिल्कुल सही है दूसरा कराया, दोनों देशों के मद लगब सत्रह हजार किलोमेटर की लंबी सीमा बनाता है तो गलत हो जाएगा सत्रह सो होगा, सत्रह हजार नहीं होगा इसके बाद है, या 20 का खारे जलका सबसे बड़ा जील है तो ये भी गलत हो जाएगा, इसका एंसर एक हो है और लास्ट कोईचन देखिए, आकार और माप में समान के कारण किस गरह को पीठीवी का जुरबाय गरह कहा जाता है ये कौन सा हो जाएगा, सुक्र हो जाएगा तो देखिए, 120 कोईचन इसमें दिया है तो आप जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो कर लिजा और दोसरों के बीच जो है इस वीडियो को सेर कर दीजे लाइक कर दीजा और अभी तक जो है दूसरा सेट नहीं देखे है, 125 का पुछा हुआ तो आप जाके देख सकते है जैन जै भारत